Resident Evil 4 Remake Gameplay 13 in Hindi में आपको स्वागत है दोस्तों आज मैं इस Gameplay में सबसे पहले तो Ashley से Leon को ढूंडूंगा उसके बाद Leon से दो Geredor Boss को मारूंगा फिर Verdugo Boss को मारूंगा बाकी वहां तक पहुशने के लिए क्या Twist and Turns हुए उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और दोस्तों मैंने इस वीडियो में पूरी की पूरी हिंदी कमेंटरी करी है तो एक सबस्क्राइब तो बनता है इसलिए मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजेगा अब फिलाल तो सबसे पहले तो हम लोग को लियाउन को ढूड़ना होगा देखना होगा यहां पर काफी अंधेरा दिख रहा है और जानवरों के सर भी दिख रहे है यहां पर कभी कोई भी कहीं से भी आ सकता हो गिर गया नीचे डोर दिख रहा है यह तो लाइबरेरी लग रही है लेकिन मुझे नहीं लगता है यह नॉर्मल लाइबरेरी होगी यहां पर जो है रोबाट्स दिख रहे है जाहर सी बात है मैं पहले भी देख चुका हूँ कि इन रोबाट्स में जाना जाती है और यह जरूर जिन्दा होंगे फाइल मिली यह मटके तो लियाउनी ले सकता है इनके बस की बात नहीं है तोड लेए यह मटके भी नहीं तोड सकती यह तो कलॉक दिख रही है मुझे लग रहा है यहां पर कोई बजल है फिलाल तो मैं पता नहीं है कि इसमें कितना टाइम बजाना है लग रहा है कोई फाइल हमें फाइंड करनी होगी जिससे हमें पता चलेगा कि यहां पर जो है कितना टाइम बजाना है लेकिन अभी तो मैंने स्टार्टिंगी करी है इसलिए मुझे कुछ पता नहीं है और लियान तक पहुचना इतना आसान तो होगा नहीं फिर भी ट्राइ कर रहा हूँ देख लेता हूँ कि शायद कहीं हो जाए लेकिन मुझे नहीं लगता होगा जब तक एग्जैक मुझे टाइम नहीं मिलेगा पता चलेगा यह नहीं होने वाला मुझे इस कलॉक से दूर अटना होगा और देखना होगा और कि मैं यहां कर सकता हूँ यहां फिलाल तो मुझे लग रहा है कि मैं टाइम ही वेस्ट कर रहा हूँ मुझे नहीं लगता है कि यहां कुछ होने वाला है अभी फिलाल तो क्योंकि मुझे टाइम पता नहीं है किता बजाना है यहां पे मुझे आगे बढ़ना होगा वहाँ पे डौर तो दिख रहा है वैसे मुझे चेक कर रहा हूँ यह गड़ी में कहीं यहाँ से मुझे को टाइम पता चल जाए मुझे लग रहा है कि उसी डौर पे मुझे जाना होगा आगे मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे जो है मुझे एक्जैक टाइम पता चलेगा इस गड़ी से लेकिन फिर भी ट्राइ करके देख लेता हूँ क्योंकि सामने ही रखी है यह मुझे नहीं लगता टाइम होने वाला है क्योंकि अगर यह टाइम सही होता तो अभी तक कि कुछ न कुछ तो हुआ होता है यहाँ पे चलो बैटो ना निकलो यहाँ से जल्दी काफी सुस्ती दिखा दिया है यहाँ पे मैंने इस जेगा मुझे बस आगे बढ़ते रहना होगा वैसे काफी अंदेरे रास्टे है यहाँ तो थोड़ा अजाला हुआ है वैसे पहले तो काफी अंदेरा था मुझे रहना है आगे भी अंदेरा है हलका पुलका अजाला है यहां पर भी लाइबरेरी दिख रही है और यहां पर होल दिख रहा है नीचे जाने का क्राउल करने का यही पर लाइबरेरी में मुझे कुछ लग रहा है कि मुझे कुछ फाइंड करना है लग रहा है शायद मुझे कोई फाइल देखनी है और यहाँ पर खेल जो भी है वो खेल तो यही है कि मुझे घड़ी में टाइम बजाना है जहां तक के लेकिन मुझे क्या टाइम बजाना है यह मुझे देखना होगा जैसे लग रहा था कोई कड़ा हुआ है काफी अंदेरा है यहाँ पर एक एक रास्ता मुझे चेक करना होगा यहाँ पर पिक्राउल करना है वहाँ पर संदूक रखा है यहाँ पर लग रहा की लगेगी फिलाल तो मुझे की मिली नहीं है वो जो यहाँ लगेगी मुझे लग रहा है वही की मुझे फाइंड करनी होगी यह तो मैं वापस ही जा रहा हूँ जहां से आया हूँ हो सकता है चेक कर लेता हूँ कुछ छूट गया हो शायद यहां पर कुछ दिख रहा है लेबरेरी के खुल गया दरोजा जहां पर दिख रहा है कोई होड़ करने वाले डिवाइस दिख रही है लग रहा है स्टेयर नीचे आए इन स्टेयर के उपर मुझे जाना है जल्दी से मुझे स्टेयर के उपर पहुचना होगा इस टेयर के पास यह खोलना जरूरी था यह नया रास्ता है अब यहां देखता हूँ कि यहां क्या करना है यहां पर भी कोई चीज दिख रही है कि जहां पर कुछ लगाना है हमें कुछ मिल नहीं रहा है बस लगाने ही वाली चीज़े मिल रही है चैलो मिला तो की मिल गई कीज इस की के लिए हम लोग यहां पर आये थे तीन चार कीज है अब देखना है कि यह कहां कहां लगेगी यह कीज यह मटका तो यह पोड़ सकती नहीं जाहर सी बात है यह अतनी वीक हैं कि इसे मटका तो पूटेगा नहीं अब मुझे जल से जल यहां से जो है निकलना होगा ताकि मैं लियौन तक पहुच सकूँ सबसे पहले तो हमारा टार्गेट यह ही है कि हमें लियौन तक के पहुचना है लेकिन मुझे नहीं लगता वो इतना आसान उने वाला है अब देखना होगा कि यह कीज कहा कहा लग सकती है लग रहे हैं यह रोबोट भी जिंदा हो गए है अब मुझे इनसे भी बच्छना है बच्छते हुए अपने मिशन को अंजाम देना है फिलाल यहां तो लग गई कि एक लग जाएगी मुझे लग रहे देखता हूँ यहां क्या मिलता है यह नहीं लग रही यह भी नहीं लग रही यह लग जए हाँ यह लग गई अलिगन्ट पर्फियूम मिल गया चलो ट्रेजर मिल गया कम से कम चलो कम से कम ट्रेजर मिल गया चलो यहां पर आना फालतू नहीं गया अब देखना होगा कि बाकी कीज कहा लगेंगी एक की दो लग गई अब मुझे वह रास्ते चेक करने होंगे जहां पर मैं नहीं गया हूँ अब और इन लोग से भी मुझे बचना होगा यह जो रोबोट्स हैं हाँ यहां पर एक की लग गई यहां पर भी एक की लग गई अब कोई ना कोई तो लग जाएगी वाँ चलो एलीवेटर खुल गया अब मैं यहां से निकल लेता हूँ ऐसे भी यह लड़ाई दू कर पाएगी नहीं बस इससे भागना है लड़ाई दू सिब्लियोन करेगा खुल गया चोटा सा रास्ता यह अब देखना होगा कि बाकी जो कीज बची हुई है वो कहां कहां लगेंगी स्टोरी आ गई मुझे लग रहा है वहाँ पर लियाउन है अब मुझे इस दर्वाजे को खुलना होगा यहां पर कुछ लगेगा जहां आशले देख रही है अब देखना होगा यहां पर क्या लगेगा वो मुझे डूडना होगा स्क्वाइर में होगा जाहिर सी बात है वो पहले तो सेव कर लेता हूँ अब मुझे यह स्क्वाइर शेप वाली की डूडनी होगी यहां पर भी एक घड़ी है इसको भी मैं अभी जो है नहीं टाइम सेट कर पाऊंगा क्योंकि मुझे पता ही नहीं कितना टाइम सेट करना है पहले तो मुझे वो टाइम डूडना होगा यहां पर कितना सेट करना है यह भी मुझे डूडना है इस स्क्वाइर की के लावा फाइल मिल गई इस फाइल में भी नहीं लिखा हुआ है यहां पे भी कुछ लगेगा यह सम्मट के लिए अन के लिए है यहां पे कोई फाइल है यहां पे टाइम लिखा हुआ है ग्यारा बच के चार मिनट यानि मुझे घड़ी में 11 बचके 4 मिनिट बजाने है जो दोनों घड़ी मुझे दिखी है वहाँ पर तब मुझे लगता है आगे कर रास्ता कुलेगा और मैं स्क्वाइर वाली की तक पहुचूंगा जो यहाँ पर लगेगी फिर मैं लियॉन तक पहुचूंगा ग्यारा बचके 4 मिनिट बजाना है मुझे लग रहा है वो गया दर्वाजा खुलेगा यह खुल गया दर्वाजा यहाँ पर भी काफी अंदेरा दिख रहा है रोबोट आ गया इससे मुझे बचना होगा और यहाँ डिवाजस कोई दिख रहा है यह गुमाने वाली बस मुझे भागते रहना है इन लोगों से बस किसी तरीके से लड़ना नहीं है शुकर लड़ना नहीं है ने तो मुसीबत हो जाती यहाँ क्राउल करना है अब मुझे यहाँ पर एक एक चीज़ चेक करनी होगी अब यहाँ पर मैं आया हूँ तो जरूर यहाँ पर कुछ ना कुछ यह दूसरी कुलॉक तक पहुच गया हम है वह सब रास्ते कैसे एक मैं मिला देते हैं काफी दिमाग लगाते हैं गेम बनाने में चालो यह भी खुल गया है अब यह रास्ता तो मुझे लग रहा है नीचे की तरफ जा रहा है अब मुझे लगता है कि यहां पर स्कॉाइर वाली जो टैबलेट जो की है वो यहां पर मिलेगी क्योंकि यही आखरी गड़ी थी जो मैंने जहां पर टाइम बजा दिया है अब यहां पर मुझे एक दम सही से चेक करना होगा ऐलिवेटर दिख रहा इसी आलिवेटर से मुझे लग रहा जाना होगा यहां पर मुझे उपर चालो खुल जा जल्दी बास जल्दी पहुँच जाएम लोग जहां पर लग रहा है रोबॉट खड़े है कोप सारे जहां पर भी लग रहा है कोई-थल टाइप की चीज़ आईगी रिंग करना है मुझे लग रहा है मुझे लग रहे Betty नप बारी बारी रिंग मुझे बजा के मुझे लग रहा है इस गेट में मुझे भागना होगा यह मुझे बनाने होगा यह निशान यह रिंग बजा के चार रिंग होगी यहां पर एक तो होगई मुझे लग रहा है यह लोग जिन्दा हो रहा है मुझे भागते भी रहना है साथ में ने तो ये लोग एक ही वार पर काम तमाम करदें एशले का यह वाली रिंग बजानी है हम मुझे लग रहा आखरी बच्ची है बास अब जल्दी से मुझे भागना होगा नहीं तो यह लोग काम तमाम कर देंगे गेट खुल गया चलो मैं निकल गया है यहां से अब देखना होगा यहां पर क्या करना है बस मुझे भागते रहना है यहां पर भी रोबोट दिख रहे हैं कई सारे यहां पर लग रहा है कोई पजल आ गया है क्योंकि वो रोशनी टाइप की दिख रही है वो टैबलेट अंदर रखी हुई है जो मुझे चाहिए लेकिन पहले मुझे लगता है कि यहां पर मुझे कोई पजल सॉल्फ करना होगा अब देखना होगा यह पजल कैसे होता है आसान तो होने वाला होगा नहीं है मुझे नहीं लगता क्योंकि गेम में मैं काफी आगे बढ़ गया हूँ यह हाड़ी होने वाला है यह सारी जो लाइटे जल रही है यहां पर मुझे रिफ्लेक्शन जैसा कुछ बनाना है यहां पर इसको भी चालू करके देखता हूँ मुझे सब ट्राइ करना होगा तब ही यह पजल सॉल्व होगा वसे जरूरी है पजल आना भी पजल आते हैं तो गेम में इंटरेस्ट आता ही है यह तो गेम तो बोरिंग ही हो जाता है इजी होते होते खाली लडाईया ही होती रहें तो गेम तो बोरिंग हो जाएगा पजल भी आना जरूरी है चालो यहां पर स्टार लगा दिया जो की चमकता हुआ अब पहली बार खेलना हो तो मुझे पता नहीं है कैसे कौन सी इस तरीके से आकरती बनानी है कैसे आकरती बनानी है सब मुझे अलग अलग तरीके से गुमा के चेक करने होंगे क्योंकि मुझे पता नहीं है क्योंकि मैं पहली बार खेलना हूँ इसने मुझे कुछ आइडिया नहीं है और मैं अलग अलग तरीके सही ट्राइ कर रहा हूँ जिससे मुझे लग रहा है कि ये पजल जल्दी सॉल्फ हो जाएगा बस मुझे चेंज करते रहना है मेरा तरीका यही है कि बस चेंज करते रहो कोई ना कोई पैटन तो सही होई जाएगा अब यहाँ पर पूरा चांद बन गया मुझे लग रहा है यहाँ पर पूरा तारा बनाना होगा लेकिन कोई भी एक तरीके से मैं नेक देख सकता है मुझे हर तरीके से ट्राइ करना होगा क्योंकि मुझे आलग-अलग रिफलेक्शन्स बनाने है यह भी बिकड़ा हुआ है यहां आधाचान बन गिया यहां तो दोनों Mix है चलो मुझे लग रहा है यह भी बन गिया है मुझे लग रहा है की लबबबबबबबबबबबबब हम काफी करीब आ गए है इस पजल को सॉल्व करने ही में हो गया सॉल्फ अब हमें टैबलेट मिल जाएगी जो की थी उस की को लेना है लेकिन मुझे लग रहा है कि वो रोबाट जो है जिन्दा हो गया यही मैं लगा कि महाँ पे जो है लियों तक पहुचूंगा मुझे बस यहां से निकलना होगा इन लोग से बच्चते हुए अब सब जिन्दा हो जाएंगे मुझे लग रहा है काफी तेजी दिखानी होगी मुझे यहां से निकलने में यहां से तो मुझे लग रहा है कि जुक के निकलना होगा क्राउल करके यहां पर भी की लगेगी कोई ना कोई ऐसे खतरनाइट टाइम पर मैं की लगा रहा हूँ जब मुझे सब गेर रहे हैं मारने के लिए एशले को एमरेल्ड मिल गया चलो वसे कुछ भी छोड़ना नहीं चाहिए गेम में क्योंकि यह सब कामी आएगा लियॉन के हाँ मुझे अराम अराम से निकलना होगा मुझे लग रहा है आगे भी खड़ा है वो इंतिजार कर रहा है मेरा ही बेट कर रहा है अरे मेरा नहीं एशले का बेट कर रहा है अब मुझे किसी भी तरीकी से बच बचा के यहां से इन लोग को डॉच करते हुए यहां से निकलना होगा यहां से तो निकल सकती है अब देखो सब ने घेर लिया एक साथ बस मुझे इस एलिवेटर तक पहुचना है अब देखना होगा यह एलिवेटर उपर जाता है कि नीचे आता है वो लोगार है मेरे तरफ उपर गया अब मुझे लग रहा है कि जल्दी मैं लियाओं तक पहुच जाओंगा अब यह दुबारा मैंने क्यों दबा दिया यह सब तो मेरे नीचे वेट कर रहे हैं मुझे नहीं आना है दब गया बटन गलती से अब मुझे लियाओं तक पहुचना काफी तेजी दिखाते हुए यहाँ पे भी आ रहा है एक चलो बच गया इससे भी बच गया मैं जरा सा बचा एकदम अब मुझे लग रहा है कि यहाँ पर कोई शॉर्ट कट है डारेक्ट वहां तक पहुचने का मुझे लग रहा है यही रास्ता सही है बस मुझे आगे बढ़ते रहना होगा इन लोगों ने भी मुझे घेरा हुआ यहां से चलो निकल गया मैं बस जड़ा सा बचा था यहाँ पर भी मैं अब मुझे लग रहा है कि मैं पहुचने वाला हूँ लियों तक जहां टैबलेट लगे गी यह जो मिली है हाँ पहुच गया मैं अब यहीं पर लगाना है मुझे लियॉन मेरा वेट कर रहा है वहाँ पे अब लग तो रहा है पहुँच गया मैं लियॉन तक अब देखना होगा यहां क्या होता है मुझे नहीं लगता कि इतनी आसानी से मैं लियॉन तक पहुच जाओंगा वैसे मैंने यहां तक पहुशने में भी मैंने काफी महनत करी है वैसे लेकिन फिर भी मुझे लग रहा है कि यहां पर जो है कुछ ना कुछ होगा की तो फेक दिया लेकिन मुझे लग रहा है कि आशले काफी उपर है मुझे लग रहा है कोई आने वाला है अब मुझे लग रहा है लियॉन का यहां से मिशन होगा आशले का मिशन हो चुका अब लो आशले को पकड़ लिया इसने इतनी मैंनत करके मैं यहां तक क्या आया है और वो ले गिया आशले को अब मुझे लग रहा है लियॉन से मुझे पहुचना होगा आशले तक चेप्टर एंड भी हो गया पहले तु सेव कर लेता हूँ चलो सेव भी हो गया अरे यार मुझे यह नहीं समझ में आ रहा है कि यह लोग बार बार एशले को ही उटा के ले जाते हैं और कुछ करते नहीं है बसकाली दिखाने के लिए उटा के ले जाते है चिलपेंडी लोग अब मुझे लग रहा है कि मुझे इसको ही मारना होगा जब मैं लियाउन से महा तक के पहुचूंगा तो पहले मैं इसको मारूंगा जो अशले को उठा के ले गया है पहले मुझे इसका ही काम तमाम करना होगा तब ही मैं अशले तक पहुंचूंगा एड़ा आ गई यह भी लिओन को मेसेज देती रहती है यह एक बात देखा है लिओन के सपोर्ट में यह लोग काफी लोग है मैसे आइटा ने देख लिया आइशले को लेके जा रहा है अब यह लिओन से बता देगी जो कि लिओन पहले ही देख चुका है एड़ा ही का कॉल होगा एड़ा एड़ा ने सिर्फ इसको क्लू की दिया है सब कुछ खुल-खुल के नहीं बताया है थ्रोन रूम तक पहुचना है लियाउन से अब यहां से लियाउन का कियम चालू होता है अब मुझे इन लोग का काम तमाम करने में काफी मज़ा आएगा क्योंकि एक तो मैंने आशले से इत्ती मेहनत करके यहां तक मैं पहुचा हूँ उसकी बाद बस एक ही जटके में वो लेकी चला गया आशले को अब मुझे इसका काम तमाम करने में बहुत मज़ा आएगा लियाउन से अब उससे तो मैं सिर्फ भागी रहा था अब इससे जो है लोगों को मार भी सकता हूँ जो की मज़ा आता है एशले से भी खेलने में तोड़ा अलग एक्सपिरियन्स है कि उसमें खाली आपको बच्चना है लेकिन फिर भी लियाउन से तो आप पुरा बदला ले सकते हो इन लोगों से इसलिए ज्यादा मज़ा आता है और ये लोग मौंस्टर हैं ऐसे भी कोई अच्छे तो हैं ये लोग मकडी आ गई अभी आप मेरा पहली बार सामना हो रहा है मकडी से इस गेम में चलो उसका तो काम तमाम हो गया मुझे लग रहा है एक मकडी है लेकिन अभी भी इसका काम तमाम करना होगा चलो दोनों कुछ देई के गए हैं और जितने ज्यादा ये आएंगे उतने ज्यादा मेरे पास हैंड गन की गोलिया या शॉर्ट गन की गोलिया या जेम्स मिलेंगे मुझे तो मेरा फाइदा ही है इन लोग क्या आने में अब देख लेता हूँ कि इसमें जेम्स लग सकते हैं जेम्स इसमें लग सकते हैं देख लेता हूँ स्कौाइर नहीं लगेंगे इसमें तो गोल वाले लगेंगे मुझे लग रहा है गोल वाल जैम मेरे पास है नहीं वैसे ज्यादा इसकुायर वाले हैं मेरे पास इसलिए बन नहीं पाएगा मुझे लग रहा है फिलाल चलो इन सबसे ज्यादा जरूरी काम तो यह है कि हमें एशले तक पहुचना है यहां से निकलना होगा दर्वादा तो बन दे है यह उपर की तरफ जादा है रास्ता एकदम लंबा इस्टियर यह बाई साब ने फिर से हमारे उपर हमला कर दिया अब इसका कम तमाम करना ओगा अब इसने पहला वार कर दिया मेरे उपर एक और आ गए दो दो आ गए बशे में हो गए यह तो अब इसको भी मार ना होगा मुझे बचकर मेरी लाइफ काफी कम है पहले तो लाइफ बढ़ा लेता हूँ तब ही मैं लड़ पाऊंगा नहीं तो मेरा काम तमाम हो जाएगा अब यह चूनी पाएगी मुझे चालो फिर भी इसने बोलने के बहुश़्ूद भी छूई दिया मुझे तो मैं गलत सावी तो ओगा इस जगा लिकिन फिर भी मैंने काम तमाम कर दिया वैसे मैं चाहता भी हूँ कि यह लोग जल्दी जल्दी मेरे सामने आया और मैं इनका बहुत अच्छे से काम तमाम करूँ अब देखना होगा इस स्टेर्स के उपर क्या है डूर दिख रहा है वहाँ पर यहाँ पर कुछ आइटम मिलेगा अब मुझे इस रूम को अच्छे से चेक करना होगा इस प्रेय मिल गिया चलो लाइव मिल गई पूरी की पूरी वहाँ पर कोई पेंटिंग दिख रही है मुझे लग रहा है स्टूरी आने वाली है हाँ पर वैसे मुझे नहीं लगता है स्टूरी आईगी क्योंकि आना होता तो अभी तक आ चुकी होती यह भी एक डूर दिख रहा है देखना है कि इसके अंदर क्या है वहाँ पर एक मटका दिख रहा है चलो गन पाउडर मिल गया इससे क्राफ्टिंग हो जाती है गोलियो के चलो गुछ गोलिया आ गई खम से कम चलो देखना होगा यहाँ पर सही से चेक कर लेता हूँ क्या क्या है यहाँ पर यहाँ पर लग रहा है मुझे मकड़िया आने वाली है बहुत सारी चलो यह का भी गई अब पहले तो मैं बैक अप लेता हूँ क्योंकि यह लोग काफी फास्ट होती है और काफी अच्छा है यह लोग डॉज करती है गोलियों को इसनी मुझे बचके मारना होगा क्योंकि यह मारेगी तो एक यह बार में काफी ज्यादा लाइफ जाएगी और मेरी खुब सारी लाइफ बरबाद हो जाएगी वेट कर रही है मेरा बाहर वो लेकिन वो भी काफ़ी चालाक है अंदर नहीं आ रही है इंतिजार कर रही है कि मैं जो है बाहर निकलू मेरे उपर ये पीछे से हमला कर दे चलो उससे चलाक नहीं हो तुम चलो इसका तो काम तमाम हो गया लेगिन मुझे नहीं लगता किया आपे सिर्फ एक ही मकडी आएगी मुझे लग रहा है कोर आ गई है मुझे लग रहा है कि यह आपे मुझे काफी सारी मकडीों को मारना होगा तो यह मकड़ी भी है और मकखी भी है उड़ने वाली मकड़ी इसलिए क्योंकि दीवारों प्राहूल करती है मकखी इसलिए क्योंकि उड़ती है चलो इसको भी गिरा दिया अगर ये लोग ऐसे ही आती रहेंगी तो काफी मेरी शॉर्टगन की गोलिया बरबात कर देंगी है इसको तो राइफल इसे गिरा दूँगा मैं लट तो रहा है इसका काम तमाम हो गया बैक और आगए इसने तो ये तो काफी फास्ट निकले इसने तो अंदर ही मार दिया मुझे चलो इसका काम तमाम हो गया किक में अब देखना होगा ये कितनी सारी आती है एक और आ रही है ऐसे तो ये सारी गोलिया खा जाएंगी मेरी मुझे ज्यादा इस्तिमाल जो है हेंडगन का ही करना होगा नहीं तो जब कोई भारी बास आएगा तो मेरे पास गोलिया बचेंगी नहीं क्योंकि मैं सारी गोलिया इन पर ही खर्च कर चुका होगा अब देखना होगा कहा चली गया आई ये नीचे थी नीचे गर गई फिलाल इसको तो शॉर्ट गन सही मारना होगा तो जो मेरे मुझे आके हमला कर दी एक दम तो उसको तो शॉर्ट गन सही कंट्रोल करना होगा टाइंट गन से तो उसको मार नहीं सकता क्योंकि वो असर कम होती है अभी भी गन पाउडर मेरे पास नहीं है चैलो बढ़ गई जित्ता गन पाउडर था उतनी रैफल की गोलिया मिल गई मुझे अब नहीं हो सकता अब देखना हो कि यहां क्या करना है मुझे एक और इंतां आए है मुझे लग रहा है हों यहां पर मकड़ीया है कहली चैसी वज़़ यह मिशन जो है काफी हार्ड होने वाला है मुझे लग रहा है चैलो इसका काम तमाम हो गया और देखना हो गया इसने दिया क्या है काश कि इसने कोई बड़िया चीज दियो चलो गन पाउडर दिया एच्छी बात है गोलियों का भी इंतिजाम हो रहा है यह मर रही है तो अब मुझे लग रहा है कि एक और मकड़ी आ गई है वो वहाँ पर जहरीली मकड़ी को मुझे मारना होगा जहरीली मकड़ी बोलू समझ मैं नहीं आ रहा है मकड़ी बोल लेता हूँ यूकि उड़ रही है यह ज़्यादतर टाइम क्राउल तो कमी कर रही है चलो इन दुनों गिरा दिया मैंने अब मैं इनको हैंड़ गन सही मारूंगा हैंड़ गन से मारना थोड़ा डिफिकल्ट जरूर होगा लेकिन जो है रिस्क तो मुझे लेना ही पड़ेगा क्योंकि अगर कोई बास आ गया तो मेरे पास गोलियां बचेंगी नहीं शॉट गन की और हैंड़ गन की गोलियां मिलती हैं काफी शॉट गन की मिलती नहीं है है आजए मडलब जल्दी नहीं मिलती शॉट गन की आज़ गन की तो मिलती रहती है चलो गन पावडर मिलिया जन नहीं होता है और उन सब को एक साथ मारना होता है अरे इसने पकड़ लिया मुझे चालो इसका भी काम तवाम कर दिया मैंने यहां पर मटका है अरे यह लोग प्यार बहुत बड़े चुरुवे हैं साइड से आते हैं दिखते भी नहीं एक दम इन चुरुवे को मुझे चुरुवा पंतीस ही मारना होगा इन से आप सीधे तरीके से नहीं लड़ सकते हैं इसलिए मैं आते ही पहले डोर के अंदर गुसके मैंने चुप चुप कहीं मारा था उन लोग को इसलिए क्योंकि यह लोग भी ऐसा ही करते हैं तो इनका जवाब इनको जवाब भी वैसा ही देना होगा चुरुवा पंतीस है अब यहां पर भी यह लोग कहीं से भी आ सकती हैं यह देखो छुपी होई थी एक दम बुद बन के लेटी रहती हैं और जैसे ही आप इनके पास आओगे बस हमला कर देंगी नशे में हो गई वह वैसे हैंड गन की काफी गोलिया मारना पड़ता है तीन चार गोलिया पड़ती है तब मरती है यह और शॉट गन की एक दो ही काफी होती है इनके लिए आगे भी होगी वहाँ देखो बुद बन के लेटी है और जैसे ही मैं उसके पास जाओँ वह जिन्दा हो जाएगी वैसे इन लोग की एक ही चाला की बार बार नहीं चलेगी ना काम नहीं आएगी वसे इस बार तो काम आगए इसने फिर से मुझे पकड़ लिया लेकिन यह मुझे मार नहीं पाईगी मैं इसके काम तमाम करूंगा चैलो इसका भी काम तमाम हो गया मरती हैं तो फट जाती हैं मरते बाग भी जहर शोड़ती हैं इतनी जहरीली है वसे लियोन जहरीला नहीं है लियोन इनसान है इसलिए लियोन के उपर यह सब चीज़े एफेक्ट कर जाती है यहाँ से तो नहीं जाना होगा वही गली से मुझे जाना होगा जहां पर वो बुद बन के लेटी थी यह रास्ता जो है टूटा हुआ लग रहा है अब इस रास्ते को भी मैं चेक कर लेता हूँ कि यहां क्या क्या है मकड़िया तो जरूर होगी यहां और कुछ हो ना हो यहां से तो मैं आया था सॉरी दुबारा चला गया मैं उसी जगा पे तो क्या मकड़िया आईगी अब यह नई जगा दिख रही है यहां पे जाएंगे तो जरूर मकड़िया आईगी मुझे चेक सारे रास्ते करने होंगे फैंड गन है मों मिल गई अब यहां पे भी मुझे काफी साउधानी से चलना होगा क्योंकि यह लोग बहुत बड़े चुरूरे है और चुरों से मुझे नफरत है वैसे इन लोग के कोई भी चुरूरा पंती मेरे उपर अभी तक काम तो आई नहीं है क्योंकि मैं तो मरा नहीं हूँ उल्टा मैंने खुब सारी मकड़ियों को मार दिया है इन उड़ने वाली मकड़ियों को चालो इसका भी खाम तमाम हो गया चाकू के साथ वसे जब यह गिरती है तो तुरन चाकू मार देना चाहिए उससे जो है काफी गोलियां बचती है अब यह भी चाला की दिखा रही हो एक इदर से भी आ रही है क्या न मैंने यह लोग बहुत बड़े चुर्वे है और चुर्वों को जवाब जो है चुर्वा पंतीस ही देना चाहिए क्योंकि डारेक्ट आप भागते हो जाओगे सीधे सीधे तो यह लोग आपको पर हमला कर देंगी इसलिए इनको जवाब इनी की भाशा हम देना चाहिए चरलो हैंडगन एमो क्राफ्ट हो गई काफी बरबाद हो रही है ना यहाँ पर हैंडगन एमो सब तिन तिन चार चार खा रहे हैं लेकिन एक बात अच्छी है कि चलो अब शॉर्ट गन बच रही है मेरी गोलिया यहाँ पर कोई एलिवेटर है लीवर है सौरी चलो यह गेट आदा खुल गया मुझे लग रहा है कि आदा कहीं और से कुलेगा कहीं और भी लीवर होगा लीवर बोल लो यह क्रेंक बोल लो कुछ भी कहीं और भी लीवर जरूर होगा जिसे आदा गेट खुलेगा आदा तो खुल गया है मुझे लग रहा है इसी रास्ते पर आगे मुझे जाना है मुझे लग रहा है मकड़ी है महाँ पर उड़ने वाली मुझे यह कावी अच्छा लगता है डांस करने लगती है यह स्टन हो जाती है इसके उपर पिर आप हमला कर सकते हो एक और आ गया मुझे पीछ आटना होगा फिर से नहीं तो यह मेरे उपर हमला कर देगी वैसे इन लोगे पर काटना आता है मुझे चलो इसका भी काम तमाम हो गया अब यहां लैडर दीख रही है लेगिन यह कार यह मकड़ी और पहले इसका मुझे काम तमाम करना होगा नहीं तो यह मेरे सारी लाइफ खा जाएगी और मेरे सारी मेहनत बरबात कर देगी मुझे फिर से सुरू से खेलना पड़ेगा इसमें काफी टाइम बेस्ट हो जाएगा मेरा अब यह बहुत चलाक है वही रुकी होई है इंतिजार कर रही है कि मैं आ गया हूँ मैं उसका इंतिजार कर रहा हूँ कि वो आ गया है चैलो इसने मारी दिया इसने अपनी चलाकी साबित कर दी लेकिन मैं भी सर्वाइवल हो मेरा काम तमाम तो इतनी आसानी से नहीं कर इनको मारना होगा. रहे यहा तो इन लोग अनों ने मुझे घेर लिया. दो इदर से भी आ गई ये, एक फीचे वो है. का इसने पीचे से मार दिया. अब ये मेरे लिये काफी मुश्किल होने वाला है क्योंकि यहां पर तीन तीन है और तीनों ने मुझे घेर लिया लेकिन मुझे आता है इन से छुटका रपाना अब एक और दिखरी है वहाँ पर इसका भी काम तमाम कर दूँ मुझे लग रहा आगई लीवर है वो जो मुझे दबाना है फिर वहाँ पर रास्ता खुल जाएगा पूरा गेट खुल जाएगा एक और आगई मुझे लग रहा है पर दिख रहे थे वैसे यह आखरी लीवर है ना इसलिए लोग इतनी असानी से करने नहीं देंगी मुझे इसको दबाने नहीं देंगी इन उड़ने वाली मक्खियों को काफी मैंने मार दिया है अब मैं एक बार भी नहीं मरा हूँ अभी तक के और इन सब को मैंने मार डाला है बहुत सामने मेरी मंजिल दिख रही है खुल गया गेट पूरा खुल गया लेकिन इसने मुझे पकड़ी लिया लास्ट में यह लोग भी पूरी कोशिस कर रहे हैं कि बस कान तमाम कर दो पूरी डेडिकेशन के साथ यह लोग मुझे को मारने में लगे हैं और मैं इन से ज्यादा डेडिकेशन में हूँ चलो गन पाउडर मिल गया वसे यह जितनी ज्यादा को मार रहा हो तो उतनी ज्यादा मेरी गोलिया बढ़ लई है अब मुझे लग रहा है नई जगा आ गई चलो यहां से तो मैं निकल गए इन मकडियों के बीस से बसे मैंने इन लोग को डॉमिनेंट किया है इन लोगों ने तो मेरा कुछ बिगाड़ा नहीं पूरे गेम में आप लोग देख सकते हो यह बात कि मकडिया मुझे एक बार भी यह लोग मार नहीं पाई और मैंने उल्टा बीस पच्चिस को मार दिया क्या है उनकी बाते अब अटाओ अब वो लोग तो पास्ट में चली गई अब देखते हैं आगे क्या है हम आगे का सोचने वाले लोग है ना पीछे जो जा चुका है तो उससे क्या फरक पड़ता है अब मुझे लग रहा है यह ब्रिज हम लोग को बनाना है आधा तो बन गिया मुझे लग रहा है कहीं और भी मुझे निशाना लगाना एक जगा तो मैं निशाना लगा कि इसको आधा कर दिया मुझे करने के लिए एक और गिराना होगा बैक जैसा जो होता है ठैले जैसा बैक तो होगा नि कोई भारी चीज़ होगी लेकिन दिखने में बैक जैसा होता है न तो इसलिए बैक बोल दिया मुझे लग रहा है यही से निशाना लग पाएगा आई यही है अब पूरा बिरिज़ बन जाएगा मुझे लग रहा है कि जो है देखता हूँ इस डूर के पार क्या है बसे इस गेम में कुछ भी बोल नहीं सकते है कब क्या हो जाए लग रहा है दो गहरे डौर आगए वही अंदा जिसको हम लोग ने पीछे मारा था लेकिन यह इस में से आर्मर वाला भी है जिसे मारना है काफी हार्ड होगा और बागी वाला तो सेम होगा वही बज़े यहाँ पर काफी होशी आरी से इन लोग को मारना होगा क्योंकि यहाँ जॉम्बीस पर अगर मैं गोली चलाओंगा तो वो लोग सुन लेंगे देख तो वो लोग पाते नहीं लेकिन उनके कान बहुत तेज हैं यहाँ चली गई होगी गोली की अब मुझे होश्यार रहना होगा इन लोगों से भी और उन लोगों से तो ज़्यादा ही तो यह मारेंगे तो इतनी लाइफ नहीं जाएगी लेकिन अगर गैरे डॉर ने मारा तो लाइफ अच्छी खासी जाएगी हो सकता है वो मुझे पसा पर मार भी दे आ गया यह वो भी आया भी तो बैंकर वाला शील्ड वाला चलो गन पाउडर मिल गया अब यह मुझे ढूंड रहे है भाई साब और यह नॉर्मल वाला भी गहरे डॉर आ गया अब यह मुझे पूरी कोशिस कर रहा है शिद्द से मारने के लेगिन यह काम्या अब नहीं हो सकता इस चीज में अब मुझे फिलाल तो बैक अप बनाना होगा भागते रहना होगा यह मैंने काम बढ़िया किया वैसे यहां पर सही था गरिनेड का इस्तमाल करना वैसे गोलियों का इस्तमाल करता तो वो उल्टा आके मुझे ही मार देता चलो इसका काम तमाम तो सूपलेक्स से हो गया वैसे यह लोग भी बड़ा दिमाग लगा कर मुझे गेर रहे हैं यह इसने मार भी दिया मुझे लेगिन जान से नहीं मारा अब इसका खामियाज है इसको बुगतना पड़ेगा अपनी जान दे कर यूकि मैं अब इन सब का काम तमाम ही कर दूँगा लेओ ग्रेनेड लो चलो पड़ा इसके थोड़ा बहुत तो डैमेज हुआ ही होगा वैसे अब मेरी लाइफ भी बढ़ चुकी है तो जो है अब मैं असाने से इन लोगो लाइफ अपनी घटाने नहीं दूँगा और बस मुझे बच्टे रहना है और बस इनको किसी भी तरीके से गोली मार देना इसके पीछे के इससे पर गैरे डौर के बाकि इन सब को तो मैं असानी से मारी लूँगा चिंटू मिंटू को बस इनको मारना थोड़ा कठीन है गैरे डौर को ये दोनों बस कम हो जाएं बाकि ये सब क्या कर लेंगे चिंटू मिंटू चाहलो उसी को मार दिया उसने अपने ही दोस्त को मार रहा है अपने ही साथी को मार रहा है बटा जाने जाई उर्ण को बच्चे काम करते हैं लेकिन लिएन जियान है तुम्हारे काली कान हिए उसका पूरा का पूरा जिसम काम करता है तुम जाहिर दें बात देम उससे जीते का मैं लोग पे जाई हो कैसी बस मुझे तोड़ते हुआ आता है मेरे पास ये भी आ रहे हैं इधर से ये लोग भी डिस्टब कर रहे हैं ये लोग भी निशाना ही लगाएं दे रहे हैं अपने ही साथी का काम तमाम कर दिया उसने बस हाँ ऐसे ही मारते रहो ताकि मुझे कम को मारना पड़े ये काम यही करता हूँ को इन्हीं लोग को ले जा ले जा कर फिटवा देता हूँ इसका भी काम तमाम कर दिया इसने और मुझे भी मार दिया एक दूँआद बजीया मैं लाइफ लेकिन चली गई 20-30% लाइफ चली गई मेरी लेकिन अभी मैं जिन्दा हूँ इन लोग काम तम है लेकिन आस्मान से गिरा और खजूर मैट का काम तमाम कर दिया इसका मैं अरे ये लोग भी लग रहा है मेरा काम तमाम लगब करी देंगे लेकिन इतना असान नहीं है बस मुझे इस समय तो भागते रहना है क्योंकि मेरी लाइफ काफी चली गई है मुझे इन लोग से बस मुझे फिलाल तो भागते ही रहना होगा देखना होगा कि एक लाइफ मुझे को मिल जाए बस लग रहा है मिल गई है ग्रीन हर्प बहुत अच्छे टाइम पर मिली ये अब ये लोग ज़्यादा गो लीगे मेमान नहीं होंगे इनका काम तमाम हो जाएगा बस मुझे इनके उपर निशाना लगाना होगा इनके शान्त होने के अन्दिजार करने के बाद ये देखाँ सुन लिया इसने फिर से मैगनम है मू मिल गई ये लोग जब तक के मरेंग नहीं तब तक के जो है ये लोग मुझे मार के लवाते रहेंगा वहाँ भी उसने अपने सर से ब्लेड निकाल लिया है चालो उसका काम तमाम भी कर दिया इसने मुझे को नहीं मारना पड़ा अब मुझे बस इसको मारना है निशाना लगा के चालो पड़ गया निशाना दो गोली पड़ गई और ये आ गया मेरे पास अब मुझे फागना हो गया यहां से क्योंकि सब कुछ सही जा रहा है बस इन लोग का काम तमाम होने ही वाला है बस मुझे घंटे बजाते रहना यह जा के माँ खुझ जाएगा बस पस जाएगा बस मुझे इसके उपर निशाना लगाना है पीछे के इस से पर बच गिया इसके उपर सही से नहीं लग पाया उसका तो लग रहा है काम तमाम हो गया है मुझे लग रहा है बस खाली यही बचा है अब ये भाई साब क्या कर लेंगे अकेले इनका भी काम तमाम कर दूँगा जैसे इतने सब का काम तमाम कर दिया और वो सब कुछ नहीं कर पाएं मेरा कि अभी कुछ नहीं कर पाएंगे वज़े सुनने की कोशिस कर रहा है मेरे कदमों की हाट को ये ये जानता तो है मैं यहां पे हूँ लेकिन कहां पे हूँ ये नहीं जानता ये ये तो अभी तक आके मुझको मार दे था जाहिर सी बात है अभी यज़ और एक दम सीधे आरहा है मेरेत तरफ आ रहा है ओम मुझे थोड़ा बैक अप लेना होगा प्यूंकी हो सकता है ये दोल के आ जाए एक दम से आरहा है दोल के आ रहा है इसका काम तौम होगा एक का तो काम तौम होगा यूनिकॉर्ण मिल गया एक से अभी हमको लग रहा है इसको भी मार कर मुझे यूनिकॉर्ण लेना होगा तब ये गेट खुलेगा वैसे अभी बिचारा केल है बच्चा है इसको मारना इतना आसानी होगा कटिन तो होगा नहीं यहां पर यही करना है गंटों पर मारो बस जाके यह फस जाएंगे दीवार में दो गोलिया मार दी बस अब यह जदेज़ जदा एक दो गोली के मैं मानूंगे बस बसे कान इसके बहुत तेज हैं काफी तेज दोड़ के आता है जरी सी भी आहट सुनता है बहुत तेज दोड़ के आता है और वहां पर दिमाग लगा रहा है कि यहां से मैं कैसे सुनू कहां पर है यह चैलो एक और हर्ब मिल गई हर्ब मिलना जरूरी है बाकी लड़ना तो असान होई जाता है सर्वाइब करना आप शान्त हुआ है मुझे इस पर निशाना लगाना होगा बस यह भूम जाए पीट की तरफ चैलो लग तो रहा है इसका काम तमाम हो गया चैलो सब का काम तमाम हो गया अब यहां से निकलना होगा यूनिकॉन लेके अब देखना होगा कि यहां पे इस के आगे क्या है इस गेट के आगे पहले सब सामान यहां से बटोर लेता हूँ क्योंकि काफी गोलिया इन लोग ने बरबाद कर दी है अब मुझे नहीं लगता है कि यहां पे और आइटम होंगे बस मुझे यहां से निकलना होगा यहां यहां से निकलना होगा यहां भी चेकी कर लेता हूँ एक बार यह एक मटका यह भी बचा हुआ है वसे काफी गोलिया यहां बरबाद हो गई ना तो कुछ आइटम छोड़के अब आगे नहीं बढ़ सकते नहीं तो गोलियों की कमी हो जाएगी एक यूनिकॉन यहां लगेगा हॉर्न तो एक यहां लगेगा जहां तक अब गेट खुल जाएगा अब देखना होगा इसके आगे क्या होता है इसके आगे कौन सी मुसीबत है अब इससे पहले ही इतनी बड़ी मुसीबत आ गई जिसका मैंने काम दमाम तो करी दिया सर्वाइवल कर गे स्टोरी आ गई आशले पे लोग जादू टोना कर रहे थे यही तो आशले को लेकर जा रहा था महाँ पे उठा के वасть! वजग प्रिक काль म्टयोग थे ख।।। इसक थाले भोप अजड आंगे क्यो झाले न्या हैं और य हैं Griffith लग रहा है इसने मुझे धक्का मार के लियॉन को नीचे गिरा दिया मुझे लग रहा है कि मुझे नीचे से ही इन लोग तक पहुचने का रास्ता डूढना होगा ये एक जॉम्बी भी गिरा मेरे साथ वो तो एक दमी नीचे गिर गिया उसका काम तमाम हो गया अब मुझे इस अंधेरे रास्ते से यहां से निकलना होगा और इन लोग तक पहुचना होगा जो कि लोग आशले के साथ मरलब जो है कुछ कर रहे हैं गलत अब मुझे देखना होगा कि मैं वहां उपर कैसे पहुचूंगा यहां नीचे से यहां पर काफी अंधेरा है क्योंकि इन लोग ने काफी नीचे मुझे गिराया है कुएं जैसी जगाती है अब काफी यहां पर जानवरों के हड़ियां भी दिख रही है और निशान दिख रहा है इनसाइनिया का जहां पर भी कोई जॉम्बी है ग्रीन हर्प दिख रही है वहां पर बस मुझे आगे बढ़ते रहना होगा वही वही रास्ते पर मुझे नहीं नाचना है बस मुझे जो है जो रास्ता सीधे दिख रहा है जिस रास्ते पर मैं नहीं गया हूँ बस मैं उसी रास्ते पर बढ़ता रहूँगा यहां पर भी जॉम्बी को वटा के मुझे आगे बढ़ना होगा वैसे ऐसी जगह पर जहां पर इतना अंदेरा है वहां पर रास्ता ढूनना काफी कटिन होता है क्योंकि सब रास्ते एकी जैसे होते हैं लगता तो है हम लोग सही रास्ते पर जा रहे हैं लेकिन जो है हम लोग वही रास्ते पर होते हैं लेकिन फिलाल तो यह नया रास्ता लग रहा है इसी पर मुझे आगे बढ़ते रहना होगा यहां पर बंद हो गया यह यहां पर क्राउल करना है लग रहा काफ़ी ध्यान देना होता है नहीं तो अगर जरासा आप चूक गए तो फिर आप वही वही नाचते रहो और फिर आपको रास्ता भी नहीं मिलेगा बस टाइम बरबाद होगा अब देखना होगा यहां पर काउन सरासा अरे यह कोई आ गया अब इससे यह फिलाल तो पानी के अंदर है तो इससे मुझे लड़ाई करके कोई फाइदा नहीं है मुझे यहां से निकलना होगा क्योंकि इससे लड़ाई करके कोई फाइदा नहीं है मुझे लग रहा है सीधे ही जाना है इधर ही जाना है यहां से कूदना है और किसी भी तरीके की fight को avoid करना है बस आके बढ़ते रहना है जल्दी और इस जगह से निकलना है इस अंधेरी जगह से महौल वैसे यहां पर काफी ड्राउनी फिल्मों जैसे बना हुआ एकदम अंधेरा गुप अब पानी से भी कोई चीज निकल के मेरे उपर हमला कर रही है बस उसे भी avoid करना है नहीं तो गोलियाई खाली बरबाद होंगी और जो आगे बास आने वाले पिर उनके लिए मेरे पास कुछ नहीं बचेगा लग रहा है आगी है वो बस मुझे avoid करना होगा इस fight को देखना होगा कि कहां पर रोशनी है बस आगे बढ़ते रहना है आगे रोशनी दिख तो रही है वैसे देखता हूँ कि यह खुलता है कि नहीं खुलता है मुझे नहीं लगता है यह खुलेगा अब ऐसे इसके ओपर निशना लगा है कोई फाइदा नहीं वो पानी में जाता हूँ तब ही आता है वो काफी होशियार है वो जैसे पार रखूंगा वैसे आजाएगा पानी में बस मुझे इस से लडाई नहीं करना है बस यहां से नहीं करना है भागते हुए मचली भी दिख रही है जगा ही नहीं इसको रखने के तो मैं नहीं रख सकता चलो एक गोली तो पड़ गई कम से कम मुझे रहा से निकलना ही होगा कोई फाइदा नहीं इस से फाइट करके यह बस गोलियां बरबाद कराएगा यह बस चोरो की तरीके हमला कर रहा है मैं रोप पर हाँ लग रहा है रास्ता मिलत हो गया है और मैं इस जगह से निकल गया हूँ क्राउन मिल गया है दरार दिख रही है लगरा इदर ही जाना है अब देखना होगा यहां पर क्या होता है वैसे उसने हम लोगों काफी नीचे गिरा दिया है सैलिजर ने मुझे लग रहा है कोई बास आने वाला है बहुत कतरनाग बास आएगा मुझे तो यह वार्डूगो की जगा लग रही है वार्डूगो काफी टफ बास है दोस्तों हम लोग वार्डूगो की बास की जो है लोकेशन पर पहुँच चुके है वैसे और मुझे आइटम एक दम अच्छे बटोर लेना होगा क्योंकि यहां पर काफी गोलिया खर्चा होने वाली है और मैं बिना मारे इसे जाओंगा नहीं यहां से वैसे इसको आप्शन होते हैं या तो आप मार सकते हैं या तो आप लड़ाई से भाग सकते हो लिकिन मैं इसे मार के ही निकलूँगा यहां से अब देखता हूँ कि इसके पास मैं क्या क्या कर सकता हूँ 32,000 पॉइंट्स हैं मरे पास देख लेता हूँ और क्या सेल कर सकता हूँ बाया लिस सार हो गए देख लेता हूँ कि इसमें कौन कौन से जेम्स से लग सकते हैं जो मेरे पास मौजूद हैं यह तो यह आनी लगेगा स्कौाइर में लगेगा इसमें वैसे यह जेम्स लगा कि अगर यह क्राउन कंप्लेट हो जाए पूरा तो इसका पॉइंट्स जो है काफी अच्छे घासे मिलेंगे रलक तो राय कंप्लेट हो गया यह एक बचा है जेम जहां तक कि एक बचा है स्कौाइर वाला अभी कंप्लेट नहीं हुगा स्कौाइर वाला लगेगा यहाँ पे अब लग रहा है यह कंप्लेट हो गया है अब मैंने इस क्राउन को अगर सेल किया है तो ट्यून अप के लिए काफी अच्छे खासे पॉइंट्स मिलेंगे अब कंप्लेट हो गया यह एक लाग सत्रा जार करीब पॉइंट्स हो गया अब देखता हूँ मैं क्या क्या ट्यून अप कर सकता हूँ इसको भी कंप्लेट कर लेता हूँ पहले इसमें तो गोल वाले लगेंगे मुझे लग रहा है ज्यादा तर यह मुझे लग रहा है कंप्लेट हो चुका है लग तो रहा है कि यह कंप्लेट हो गया है तो कि यह उदर तरफ गोमी नहीं रहा है यानि कि उदर का कंप्लेट है इसमें दो ही जेम्स लगने थे यह दूसरी रिंग भी कंप्लेट हो गई दूसरी रिंग भी कम्प्लीट हो गई तो उनो रिंग कम्प्लीट हो गए अब इनको भी मैं सेल कर सकता हूँ अब एक लाक 48,000 पॉइंट्स हो गए मेरे पास अब मैं इससे अच्छा खासा ट्यून अप कर सकता हूँ अपने हतियारों को अपग्रेड कर सकता हूँ हम अब अब कर देता हूँ इसके जगा पर स्ट्राइकर लोंगा योगे स्ट्रेकर जो है निव वैपन है जो हो प्राइटम सब्सक्राइब क्विक सेश्शन विदा हूँ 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 और रिपेर कर लेता हूं चाकू को भी क्योंकि ये बहुत जरूरी है ये करीब जो आ जाते हैं निमी उनके लिए बहुत काम आता है क्योंकि उस जगह पर आपकी गोली काम नहीं आती है तो वो लोग पकड़ लेते हैं तो उस जगह चाकू कोई काम आता है चलो मैगनम का पावर तो अपग्रेड हो गया कैपैसिटी भी अपग्रेड हो गई अभी मेरे पास पॉइंट्स बच्छे हैं रेड नाइन का भी पावर अपग्रेड हो गया कैपैसिटी भी अपग्रेड हो गई जब अच्छे खासे पॉइंट से होते हैं तो अतियार भी जो है अपग्रेड हो जाते है तो अतियार अपग्रेड रहते है तो एनिमी से फाइट करना तोड़ा आसान हो जाता है बस लेकिन अपनी स्किल तो आपको लगानी ही पड़ती है उनसे जीतने के लिए अब मुझे आज से निकलना होगा पहले तो सेफ कर लेता हूँ क्योंकि गेम का इनिया में जहां कई भी सेफ पॉइंट हो सबसे पहले सेफ करना चाहिए क्योंकि अब मुझे नहीं लगता कि अतनी असानी सेफ आने वाला है क्योंकि वार्डो को बहुत साच चुका है और इसको मारना ही काफी कटीन होगा फाइल में लिए बसे जो कुछ भी लिखा होगा फाइल में जो है जहां की जानकारी लिकी होगी जहां पर नहीं आया हूँ और वैसे मैं फाइल फाइल पढ़ता नहीं हूँ बस उसमें कॉन टाइमर बात करें बस बस से फाइट करो उन्हें खतम करो पजल सॉल। करो उसमें वैसे भी अपना ही दिमाग आपका लगता है यही फ्रीजर गैस से लग रहा है नेट्रोजन से जो है हम जो है वर्ड़ो के उपर इसको यूज़ करेंगे जहां तक क्योंकि वो काफी फास्ट होता है और उसे फ्रीजी करके हम मार सकते हैं उसके उपर निशाना लगा सकते हैं गोलियों का क्योंकि ऐसे तो वो बहुत फास्ट होता है उसके उपर गोलियों का निशाना लगाना काफी कटीन होता है वोल्टा मुझे ही मार देगा यहाँ पे लग रहा है कोई मलब अलिवेटर जैसी चीज़ है यहाँ पे अब मुझे लग रहा है यह आगए स्टोरी दिखा रहा है वो मुझे डूंड रहा है और मैं उसको डूंड रहा हूँ बस मुझे गोलिया लेते रहना है गोलिया लेते रहना है बस मुझे गोलिया लेते रहना है यहाँ पर तो कि यह एक तरीका है उससे जीतने का बाकी मेरे पास गोलिया है नहीं रहेंगी तो मैं कैसे उससे फाइट करूँ जाया इसी बात है चाकू से तो वो मरेगा नहीं इतना हाड बॉस है वो गोलियों से ही इतनी मुश्किल से मरता है वो देखना होगा कहां पर फिलाल तो यह सामने नहीं आ रहा मेरे जहां पर कोई स्विच दिख रहा है खुल गया रास्ता बस इसी रास्ते से मुझे आगे बढ़ना है जो खुला है इसका हमला चालू हो गया मेरे उपर इवेड करना था लेकिन मैंने ध्यान नहीं दिया मैं बेटा तुम्हारा काम तमामी कर दूँगा यह वो इवेड क्या चीज़ है अब ही मैं फिलाल तो देख लूँ यहां पर कोई ने कोई स्विच होगा बटन पावार डिस्टोर्ड हो गया अब मुझे लग रहा है कि मेरे सामने आएगा जो कि आप ही गया यह मुझे इसको फ्रीज करना होगा अब मैं इसके उपर निशाना लगा सकता हूँ फिलाल तो मैं अगनमी से मारूंगा इसको ताकि ज्यादा कम से कम मेरी गोलियां बरबाद हो और जल्दी से जल्दी मर जाए यही एक ऐसा थियार है जिससे यह तोड़ जल्दी मरेगा बाकि राइफल राइफल तो इसके उपर बहुत मुझे बहुत मुझे असर होगी मुझे इसको खोलना होगा नहीं तो यहां एक कमरे में तो मैं इससे फाइट नहीं कर सकता हूँ फिलाल तो लग रहा है वो भाग गिया है मार खाके लेकिन वो वापस आएगा जल्दी यह लिफ्ट भी लग रहा है आ रही है जब तक कि मुझे इससे फाइट करना होगा उसके बाद मैं चाहूँ तो इस फाइट को इसकिप भी कर सकता हूँ लेकिन मैं फाइट को इसकिप नहीं करूँगा मैं इसको मार के ही जाओंगा यहां से बस मुझे इवेट करते रहना है जब तक ये मेरे सामने नहीं आ जाता ये चुर्वों की तरीके मेरे उपर हमला कर रहा है चोरों की तरीके सामने नहीं आ रहा फिलाल तो अब याया मेरे سामने बस इसको मुझे फ्रीज करना होगा इसी तरह से चलो यह फ्रीज हो गया पाँच गोलिया है मैगनम की अब इसे मैगनम सही फ्लाल तो मैं मारूँगा ताकि जो है मेरे पास कम टाइम बचे वालब इसकी पास कम टाइम बचे मुझे से लड़नेगा और इसका काम तमाम हो जाए तो इसने फ्रीजर हटा दिया मुझे यहाँ से भागना होगा और इसने मुझे पकड़ भी लिया निकलना होगा मुझे यहाँ से देखना होगा और कहाँ स्वेच है जहां से मैं इसको फ्रीज कर सकता हूँ यह तो रास्ता बन लग रहा है मुझे भागना होगा साइट से क्योंकि इसका एक एक वार काफी खतरनाक है और मेरी काफी लाइफ ले रहा है देखना होगा मुझे दूसरा स्वेच कहाँ पर है मुझे लग रहा है यहां पर है यह नई जगा दिख रही है बस जरा से मौका पा जाता है बस तुरन थमला कर देता है इसलिए तो इसको जल्दी से जल्दी इसका काम तमाम करना होगा और इसको मौका नहीं देना होगा मुझे क्योंकि इसे मुझे मैंने इसे मौका दिया तो यह मेरा काम तमाम कर देगा फ्रीजर स्विच नहीं मिल ला है नए रास्ते भी मुझे जाना होगा तब ही मिलेगा यह है यह एक स्विच मिल गया अब मैं इसको फ्रीज कर सकता हूँ अब मैंगनम की गोली यह खतम हो गुई है इसलिए मैं सिर्ड राइफल से मारूँगा है उसके बाद सबसे पावरफुल अत्यार यही है राइफल अब इससे ही मैं इसको जित्ति गोली अ मार पाऊं उतने मारूँगा यहाँ पर क्योंकि यह आखरी टार्न है यही मेरे पास टार्न होगा इसके बाद अगर मैंने इसको मौका दिया तो मेरा यह काम तमाम कर देगा इसलिए मुझे इसको यही पर मारना होगा चालो इसका काम तमाम हो गया वैसे मैंने काफी जल्दी मार दिया इसको इससे कोई नेकलेस जैसा भी कुछ मिला है जो की सेल कर सकता हूँ मैं चलो अभी यहां से निकलना होगा मैंने फाइट का वाइड नहीं किया, इसकिब नहीं किया इसका काम तमाम कर दिया ज्यादातर लोग यहां पर भाग जाते हैं लेकिन मैं उन में से नहीं हूँ मैंने साबिक कर दिया इसका काम तमाम करके बस मुझे सामान यहां से बटोर लेना आइटम क्योंकि गोलियां काफी खर्चा हो गई है बस मुझे उस लिफ्ट तक पहुंचना है एलिवेटर तक के लेकिन मैं सारा सामान बटोर के यहां से जाओंगा तो कि यह काफी बड़ा एरिया है यहां पर आइटम भी काफी ज्यादा होंगे बस जल्दी से जल्दी मुझे एलिवेटर तक पहुंचना होगा यहां पर सारा काम हो चुका है बास को भी मार चुके हैं अब यहां रुकने का कोई फाइदा नहीं देखना होगा कि अलिवेटर कहा है क्योंकि काफी रास्ते कन्फ्यूजिंग है यही जैसे हैं अब मैं साही रास्ते पर हूँ यहां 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 दिख रहा है यहां यहां तक मुझे पहुंचना है इसी यहां निशान तक बस यहां यहां से निकलना होगा जल्दी और राशले तक पहुंचना होगा नहीं लग रहा है लियाउन के पर टी वाइरस का हमला हो गया है अब देखना होगा लियाउन क्या करता है मुझे लग रहा है इसको ड्रीम्स जैसे कुछ आ रहे है सैडलर के यही आकरी बॉस होगा हमारा आकरी बॉस को देख लेते हैं एक बार क्योंकि इसके बाद फिर इससे फाइट ही होगी मुझे लग रहा है क्राउजर दिखा था लूइस हा गया चैप्टर एंड भी हो गया क्योंकि इससे थाहा है मुझा अविले जो ये एकुर अविले के वड़ा अवे इसके बस्पार आख के वे ठाओ यह झाओ इसका घूँ बेड़ यह, वो कि अवेड़ाा है जड़े बादे नहीं है, बढ़े हो जो कि अधूने लुटे हैं अब्सक्रश्ण सफेट में रहे हो लुट जा कि अजर में से खूने हैं बढ़े बादे डिर्थियों कि उसले तो एक मैं, आशी है और एक प्रियों यहीं है लुटे जड़े हैं और दोस्तों ये गेमपले यहीं पैंड होता है और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा